Hi guys, मैं हूं कुणाल और मैं देखकर आया हूं Bareilly Ki Barfi और मैं आपको दूंगा इस फिल्म का रिव्यू। Bareilly Ki Barfi कहानी है बिट्टी यानी kriti sanon की। कृति वैसे तो छोटे शहर में रहती है लेकिन उनके ख्यालात मॉडर्न हैं। कृति को उनके डैड काफी बढ़ावा देते हैं, यहाँ तक कि उनके साथ स्मोक भी करते हैं। वहीं उनकी मॉम जो पुराने ख्यालात वाली हैं, उनको कृति की शादी की फिक्र है। कृति एक नॉवेल Bareilly Ki Barfi के राइटर से इंप्रेस हो जाती है और उनसे मिलना चाहती है। इसमें उनकी मदद करते हैं चिराग, प्लेड बाय ayushmann khurrana, जो खुद Bareilly Ki Barfi के ओरिजिनल राइटर हैं लेकिन नाम छपवाते हैं प्रीतम विद्रोही का। Now Pritam Vidrohi is played by Rajkummar Rao और फिर शुरू होता है प्रीतम, चिराग और बिट्टी के बीच प्यार का खेल। फिल्म की परफॉर्मेंसेस की बात करें तो Rajkummar Rao इस फिल्म की जान है, चाहे वो एक शाय, इंट्रोवर्ट, हकलाने वाला साड़ी का सेल्समैन हो या फिर एक राउडी गाय बनने की एक्टिंग करने वाला इंसान। Rajkummar Rao steals the show. वहीं ayushmann khurrana ने भी बहुत अच्छी परफॉर्मेंस दी है। आयुष्मान और Rajkummar Rao के बीच होने वाले कन्वर्सेशंस आपको बहुत पसंद आएंगे। kriti sanon अपने किरदार के साथ पूरी तरह से जस्टिस करती हैं। सिंस ये फिल्म बिट्टी के इर्द गिर्द घूमती है तो चाहे रोमांटिक सीन्स हो या फिर अपनी मॉम के साथ serious interactions, Kriti Sanon has performed really well. Supporting cast के तौर पर पंकज त्रिपाठी और सीमा पावा आर इंडियरिंग. नील बटे सन्नाटा के बाद डायरेक्टर अश्विनी अय्यर तिवारी की ये दूसरी फिल्म है। She not only manages to get good performances but also keeps Bareilly alive for you. इस फिल्म में कॉस्ट्यूम से लेकर डायलेक्ट तक सब पर बहुत ध्यान दिया गया है। फिल्म के राइटर हैं दंगल के डायरेक्टर और राइटर नितेश तिवारी और श्रेयस जैन, और इस बार भी इनकी कलम ने कमाल किया है। अगर ये कहा जाए कि ये राइटिंग फिल्म की बैकबोन है तो गलत ना होगा। कई सारे ऐसे सीन्स हैं जो आपको बहुत हंसाएंगे, जैसे Rajkummar Rao का एक शाय पर्सन से एक राउडी पर्सन में ट्रांसफॉर्मेशन, या फिर एक पर्टिकुलर सीन जहां पर वो बीच सड़क में अपनी बाइक लगाकर गुंडों को टशन दिखाते हैं। इसके अलावा एक और सीन जहां Rajkummar Rao kriti sanon के डैड पंकज त्रिपाठी की गर्दन ठीक करते हैं, बहुत हंसाने वाला है। This is a film to which every girl will relate to, also those who have ever been in a love triangle. Film हालांकि सेकंड हाफ में अपना पेस लूज कर देती है और इस फिल्म का क्लाइमैक्स भी थोड़ा प्रेडिक्टेबल हो जाता है। इस तरह की मिस्टेकन आइडेंटिटी और लव की कंफ्यूजन को लेकर पहले भी साजन और मुझसे दोस्ती करोगे जैसी फिल्में बन चुकी है, लेकिन this Barfi comes with a new packaging और ये श्योरली बहुत मीठी भी है। मैं इस फिल्म को देता हूँ 3.5 स्टार्स। और अगर आप इस बर्फी की मिठास चखना चाहते हैं तो book your tickets only on BookMyShow. And now don't just be a viewer, you can also be a reviewer and rate the movie on BookMyShow.